हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 9 विज्ञान विषय की वर्कबुक 2024 के कार्यपत्रक 15 और कार्यपत्रक 16 को सॉल्व करना सीखेंगे, जो कि आपके अध्याय 4 परमाणु की संरचना से संबंधित है। हमने कार्यपत्रक 1 से लेकर 14 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि परमाणु में कितने कण पाए जाते हैं, नाम और आवेश लिखिए। परमाणु के अंदर कितने कण पाए जाते हैं, उनके नाम क्या है और उन पर आवेश कितना होता है वो लिखना है। तो परमाणु में कितने कण पाए जाते हैं? तीन। तो हम लिखेंगे कि परमाणु में तीन कण पाए जाते हैं। कितने? परमाणु में तीन कण पाए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो परमाणु में तीन कण पाए जाते हैं। नाम लिख देंगे। पहला है इलेक्ट्रॉन, जिसे ई माइनस से दर्शाते हैं और इस पर आवेश कितना होता है? माइनस वन। कितना होता है? Minus one. दूसरा है आपका प्रोटॉन, ठीक है, प्रोटॉन इसे पी प्लस से दर्शाते हैं और इस पर आवेश कितना होता है? Plus one. और तीसरा है आपका, वो है आपका न्यूट्रॉन, ठीक है, न्यूट्रॉन को स्मॉल एन से दर्शाते हैं और इस पर आवेश कितना होता है? शून्य, ठीक है, जीरो। ये पहला प्रश्न था। आगे बढ़े प्रश्न संख्या 2, परमाणु के मध्य भाग को क्या कहते हैं? तो परमाणु के मध्य भाग को बच्चों हम नाभिक कहते हैं। क्या कहते हैं? नाभिक। परमाणु के मध्य भाग को क्या कहते हैं? नाभिक कहते हैं। इसकी खोज किसने की थी? नाभिक की खोज की थी अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने। किसने की थी? रदरफोर्ड ने। नाभिक होता क्या है? नाभिक एक संपूर्ण धनावेशित भाग होता है। क्या होता है? संपूर्ण धनावेशित भाग, संपूर्ण धनावेशित भाग होता है, क्योंकि नाभिक के अंदर क्या होते हैं? नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। तीसरा प्रश्न है, नाभिक कौन से कणों को समाहित किए हुए हैं, नाम लिखिए। प्रश्न आ गया, नाभिक में कौन कौन से कण पाए जाते हैं? तो हम लिखेंगे कि नाभिक में, नाभिक में प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन नामक दो कण पाए जाते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नामक दो कण पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन।
अगला प्रश्न संख्या चार, थॉमसन मॉडल की सचित्र व्याख्या कीजिए। इसकी थॉमसन के मॉडल की। तो थॉमसन मॉडल ने क्या बताया था कि परमाणु धनावेश का क्या है, एक गोला है और उसमें इलेक्ट्रॉन जगह जगह पर क्या होते हैं, धसे होते हैं। दूसरा इन्होंने बताया था कि किसी भी परमाणु के अंदर ऋणात्मक और धनात्मक आवेश की मात्रा या परिणाम परिमाण क्या होता है, आपस में समान होता है। इसी वजह से जो परमाणु है वो वैद्युत रूप से कैसे होते हैं, उदासीन होते हैं। ये दो बातें बताई थी थॉमसन ने। तो हम यहाँ पर लिख देंगे थॉमसन का परमाणु मॉडल, हेडिंग लिखेंगे थॉमसन का परमाणु मॉडल। ठीक है, पहला पॉइंट लिख देंगे कि परमाणु परमाणु एक धनावेशित गोला है। परमाणु क्या है, एक धनावेशित गोला है जिसमें इलेक्ट्रॉन जगह जगह पर धसे होते हैं। परमाणु क्या है, एक धनावेशित गोला है जिसमें इलेक्ट्रॉन जगह जगह पर धसे होते हैं। और दूसरी विशेषता इन्होंने बताई कि धनात्मक और ऋणात्मक आवेश, किसी भी परमाणु के अंदर धनात्मक और ऋणात्मक आवेश का जो परिमाण है वो आपस में क्या होता है, समान होता है। इस वजह से परमाणु विद्युत रूप से कैसा होता है, उदासीन होता है। दूसरा इन्होंने बताया कि एक परमाणु में एक परमाणु में धनात्मक और ऋणात्मक आवेश की मात्रा, धनात्मक और ऋणावश ऋणावेश की मात्रा क्या होती है, समान होती है। अतः एक परमाणु वैद्युतीय रूप से, एक परमाणु वैद्युतीय रूप से कैसा होता है, उदासीन होता है। ठीक, आगे बढ़े, प्रश्न संख्या पांच, थॉमसन मॉडल की कमियां बताइए। तो जो थॉमसन का यह मॉडल था, ये एक तो परमाणु के अंदर नाभिक की स्थिति नहीं बता पाया, क्या नहीं बताया, परमाणु के अंदर नाभिक की स्थिति को नहीं बता पाया, और दूसरा परमाणु के स्थायित्व को नहीं समझा पाया। तो हम लिखेंगे इसकी कमियां।
तो पहली कमियां थी कि यह मॉडल यह मॉडल परमाणु में नाभिक की स्थिति नहीं बता पाया। और इसकी दूसरी जो कमी थी, दूसरी कमी यह थी कि इस मॉडल के द्वारा परमाणु के स्थायित्व को नहीं समझाया जा सका। इस मॉडल के द्वारा परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं की जा सकी, व्याख्या नहीं की जा सकी। ये दो क्या थी, इस मॉडल की कमियां थी। आगे बढ़ते हैं, कार्यपत्रक 16। पहला प्रश्न है, रदरफोर्ड के द्वारा अल्फा कण का ही प्रयोग क्यों किया गया, समझाइए। यानी रदरफोर्ड ने अपने प्रयोग के लिए अल्फा कणों का ही प्रयोग क्यों किया, इसके पीछे वजह क्या थी, वो आपको कारण बताना है। तो हम लिखेंगे कि जो अल्फा कण है, अल्फा कण द्विआवेशित हीलियम के क्या होते हैं, कण होते हैं। अल्फा कण द्विआवेशित द्विआवेशित हीलियम कण होते हैं। द्विआवेशित क्या होते हैं, हीलियम कण होते हैं, जो कैसे होते हैं, धनावेशित, जो कैसे होते हैं, धनावेशित होते हैं। क्योंकि इनका द्रव्यमान, क्योंकि इनका द्रव्यमान किसका, अल्फा कणों का, यानी हीलियम के नाभिकीय कणों का, क्योंकि इनका द्रव्यमान 4 परमाणु द्रव्यमान इकाई होता है, अतः अतः तेज गति से चल रहे इन अल्फा कणों में, तेज गति से चल रहे इन अल्फा कणों में क्या होती है, पर्याप्त ऊर्जा होती है, पर्याप्त ऊर्जा होती है। और इसीलिए रदरफोर्ड ने अपने प्रयोग के लिए अल्फा कणों का क्या किया था, प्रयोग किया था। दूसरा प्रश्न है कि रदरफोर्ड के श्रवण पत्र प्रयोग का नामांकित चित्र बनाइए। तो ये आपको एक नामांकित चित्र बनाना है, जिसमें देखो ये पूरी जो सीट दिख रही है ये सोने की पतली पन्नी है, ये सोने के क्या है, परमाणु है। यहाँ से अल्फा कणों की बौछार करा रहे हैं, ठीक है, बौछार कराने पर ज्यादातर अल्फा कण इस सोने की पन्नी से क्या हो जाते हैं, सीधे निकल जाते हैं। कुछ अल्फा कण छोटे मोटे विक्षेप पर विक्षेपित हो जाते हैं, जबकि लगभग 12,000 कणों में से एक कण ऐसा था जो पुनः अपने मार्ग पर वापस लौट आया था। ठीक, ये था इसका प्रयोग का चित्र। तीसरा प्रश्न है, रदरफोर्ड प्रयोग के निष्कर्ष संक्षेप में लिखिए कि रदरफोर्ड ने जो अपना प्रयोग किया इसके क्या निष्कर्ष निकले वो आपको संक्षेप में लिखने हैं। तो देखें तो इसके निष्कर्ष क्या थे, हम लिख देंगे निष्कर्ष। इसका पहला निष्कर्ष था कि परमाणु का केंद्र कैसा होता है, धनावेशित होता है, जिसे नाभिक कहते हैं। परमाणु का केंद्र कैसा होता है, धनावेशित होता है, जिसे जिसे क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं, जिसे नाभिक कहते हैं। ठीक है, इसके बाद इन्होंने बताया कि एक परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान उसके नाभिक में क्या होता है, समाहित होता है। एक परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान कहां पर होता है, नाभिक में होता है, या नाभिक में समाहित होता है। एक परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान उसके नाभिक में क्या होता है, समाहित होता है। अगर मैं दूसरा पॉइंट लिखूं तो दूसरी बात थी कि जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर एक वृत्ताकार मार्ग में क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर एक वृत्ताकार मार्ग में चक्कर लगाते रहते हैं। ये दूसरा इनका निष्कर्ष था। तीसरी बात इन्होंने बताई कि नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में बिल्कुल कम होता है, न के बराबर होता है। नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में, परमाणु के आकार की तुलना में क्या होता है, काफी कम होता है। आगे प्रश्न संख्या चार, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की आपको क्या बतानी है, कमियां। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की आपको कमियां बतानी है कि इस मॉडल की कमियां क्या थी। तो हम लिखेंगे कि रदरफोर्ड का जो परमाणु मॉडल था वो परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या सही से नहीं कर पाया। ठीक है, तो हम लिखेंगे कि रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल रदरफोर्ड का मॉडल परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या, परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या सही से नहीं कर पाया। ये इसकी क्या थी? ये इसकी कमी थी कि जो रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल था वो परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या सही से नहीं कर पाया था। पांचवा प्रश्न है, परमाणु ऊर्जा स्तर को दर्शाते हुए क्या बनाना है आपको? चित्र बनाना है। तो परमाणु का देखो ऊर्जा स्तर बना देते हैं हम। ये समझ लीजिए पहली कक्षा है, ये दूसरी है, एक मिनट हाँ, फिर ये समझ लीजिए तीसरी है, इसी तरह ये चौथी है। तो हम इनके नाम दे देंगे। पहली कक्षा कौन सी होगी? के, दूसरी एल, तीसरी एम, चौथी एन। या हम लिख सकते के एल एम एन, है ना। या हम लिख सकते हैं एन बराबर एक, ये एन बराबर दो, ये एन बराबर तीन और ये एन बराबर चार। ये क्या है आपके ऊर्जा स्तर या कक्ष, ऊर्जा स्तर या क्या है, कक्ष है। और एक कक्ष के अंदर अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करने का जो सूत्र है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करने का जो सूत्र है वो होता है टू एन स्क्वायर, जहां पर एन क्या है, जहां पर एन कक्ष की संख्या है, क्या है, एन कक्ष की संख्या है। ठीक है, तो इस तरह बच्चों हमने आपके कार्यपत्रक 15 और कार्यपत्रक 16 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।